नमस्कार। Bhool Bhulaiyaa 3 जो कि 2024 की मोस्ट एंटिसिपेटेड फिल्म होने वाली है, उसकी सबसे बड़ी बात आप लोगों को बताना चाहता हूं। जी हां, एक ऐसा तगड़ा झटका लगा है जिसे सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दिया है। तो बात करते हैं Kartik Aaryan the future superstar की अपकमिंग फिल्म के बारे में, जिसका नाम है Bhool Bhulaiyaa 3। सबसे पहली भूल भुलैया आई थी दोस्तों, आपको याद होगा तो वो अक्षय कुमार की थी और उसमें विद्या बालन बनी थी मंजुलिका। हाँ जी, दूसरी भूल भुलैया इन्होंने कुछ अलग ही अंजुलिका मंजुलिका बना दी थी और ये फिल्म ने जो है पहली फिल्म के कंपेयर में एक अलग बार सेट किया था। हालांकि कार्तिक आर्यन का परफॉर्मेंस सबको पसंद आया, तब्बू मैम का परफॉर्मेंस सबको पसंद आया। ये फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पे अच्छा खासा कमाई करते हुए आगे बढ़ गई थी। अब बारी है Bhool Bhulaiyaa 3 की और आप लोगों को बता दूं तो कियारा आडवाणी जो कि फर्स्ट फिल्म में आ, you know एक बहुत अच्छे किरदार में थी, यानी कि Bhool Bhulaiyaa 2 में एक बहुत अच्छे किरदार में थी, वो इस फिल्म से मिसिंग है। जी हाँ, और उन्हें किसने मिस किया है? उन्हें Bhabhi 2 ने जो है गायब कर दिया है। दरअसल Bhabhi 2 बोले तो Tripti Dimri, Tripti Dimri हम सबको पता है कि एक बहुत खूबसूरत एक्ट्रेस हैं जिनका यू नो नाम एनिमल के बाद चारों तरफ हो गया और एनिमल को देखने के बाद लोगों ने यही कहा कि यार ये तो एक नेशनल क्रश है बाय गॉड। मुझे समझ में नहीं आता कि तृप्ति जी ने इससे पहले भी अच्छी अच्छी फिल्म करी है, but still I don't know कि उनको वो रिकॉग्निशन क्यों नहीं मिला। ये फिल्म इंडस्ट्री है, यहाँ पे कब चीजें कैसे पलट जाए पता नहीं चलता। तो Tripti Dimri जो है वो अब कियारा आडवाणी की जगह आ चुकी हैं, यानी कि रिप्लेस हो चुकी हैं। अब कहानी में अलग ट्विस्ट है, कहानी में यहाँ पे मंजुलिका भी है दोस्तों। जी हाँ, आपको बताना चाहता हूं कि विद्या बालन वाली जो मंजुलिका थी वो भी यहाँ पर है और रूह बाबा यानी कि कार्तिक आर्यन का किरदार भी यहाँ पर है। अब ये दोनों मिलकर क्या गुल खिलाएंगे और क्या यहाँ पर आमी चे तुम्हार लड़का लड़की वर्सेस हो जाएगा, भाई देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा क्योंकि ये एक अलग तरीके का कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं अनीस बाज़मी। आप लोगों को क्या है कहना तृप्ति की entry पर और कियारा के एग्जिट पर, बताएं जरूर और बने रहें चैनल के साथ, देखते रहें Telly Khazana. Bye bye.